Hello friends, मैं G D S Dental से डॉक्टर रोहित शर्मा और मैं आपके लिए यूजफुल वीडियोस लेके आता रहता हूं। और आज मैं लेके आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही कॉमनली होने वाली miss happening in during root canal, that is ledge. दोस्तों, आपने बहुत बार आपने ये नोट किया होगा कि आप जब आर सी टी कर रहे हैं, आपकी फर्स्ट फाइल या सेकंड फाइल भी वर्किंग लेंथ तक जा रही है एंड बीचों बीच ड्यूरिंग बी एम पी आपकी वर्किंग लेंथ लूज हो गई। आप बी एम पी कर रहे थे और अब आपकी फाइल वर्किंग लेंथ तक नहीं पहुंच पा रही है। तो जो ये दिक्कत है ये स्टार्टिंग में नहीं थी, जब आपने दस नंबर की आठ नंबर की फाइल डाली, ये बाद में बनी है। तो somehow we have created that problem and आज हम इसी बात के बारे में बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें, इंस्टाग्राम पे भी मेरे को फॉलो कर लीजिएगा और फेसबुक के ऊपर मेरा जो पेज है वो G D S Dental के नाम से है। तो पहला जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि आखिरकार ये ledge है क्या। तो दोस्तों, ledge को समझने के लिए पहले ये एक रूट को देखते हैं और इसके अंदर ये मान लेते हैं ये हमारी कैनाल है। अब इसके अंदर हमने ये फाइल डालते हैं और ये फाइल जब हमने डाली तो ये स्ट्रेट थी और इसने इस कर्व को फॉलो नहीं किया और ये यहाँ पे रास्ते को डाइवर्ट डेविएट कर दिया एंड इसी को हम ledge कहते हैं। यानी आपका जो इंस्ट्रूमेंट है, एंडोडोंटिक फाइल है, उसने जो नेचुरल एनाटॉमिकल कर्वेचर है रूट का उसको फॉलो नहीं किया, उसने एक अपना नया पाथ बना लिया। अगर वो छोटा सा है तो उसे ledge कहेंगे और अगर थ्रू एंड थ्रू आपने कर दिया तो उसे ट्रांसपोर्टेशन कहेंगे या परफोरेशन भी कह सकते हैं। अब बात करते हैं कि आखिरकार अगर ये बाई चांस ledge हो भी गया तो प्रॉब्लम क्या है। जहां तक आपकी फाइल जा रही है वहां तक ऑब्चुरेट कर दो। तो दोस्तों, बहुत सारे केसेस के अंदर ये ऐसा हो सकता है कि पेशेंट को आपने वहीं तक ऑब्चुरेट कर दिया, उसको पेन ना हुआ हो, लेकिन कुछ केसेस के अंदर आप देखेंगे कि उसके अंदर फेलियर हो गया है। फेलियर का क्या कारण हो सकता है कि जो ये नीचे वाला जो हिस्सा है, ये this part after below this जो हमारा ledge है उसके जो नीचे वाला हिस्सा है वो अनक्लीन रह गया। अनक्लीन रह गया तो इसके अंदर क्या हुआ है, इसके नीचे डेब्रिस है, बैक्टीरिया है, जो कि प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। और एक प्रॉब्लम ये भी होती है कि जब आपने ये नीचे इस वाले पार्ट तक आप जब ledge को बना दिया है इस वाले पार्ट तक, तो जब आप ऊपर ऊपर से क्लीन कर रहे हैं तो जो उसका डेंटाइनल चिप्स है, शेविंग्स हैं, वो इस नीचे वाले पार्ट के अंदर घुस जाएंगे और वो जो डेब्रिस है डेंटिन का वो उसको एरिया को ब्लॉक भी कर सकता है। तो अब हमने ये तो देख लिया ledge क्या है, उसके घाटे क्या है। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार ये ledge बनता क्यों है, वाई।
स्टार्टिंग में तो जब आपने दस नंबर की आठ नंबर की फाइल डाली थी तब तो नहीं था, यानी Ledge हमने बनाया है, it's not present inside the root, तो ये बना क्यों? तो जो इसका जो सबसे पहला जो मेजर कारण आता है वो आता है कि आपका जो एसएस प्रिपरेशन है वो सही नहीं होना। जो एसएस प्रिपरेशन है वो सही नहीं होगी तो उसका घाटा क्या है? जैसे मान लेते हैं कि अब दांत का मैं एक डायग्राम बना रहा हूं और इसके अंदर ये हमारा पल्प चैम्बर है और ये मैंने रेड कलर की एसएस कैविटी बना दी और ये मेरे पास ब्लैक कलर की फाइल है जो मैं इंसर्ट कर रहा हूँ। तो अब आपने ये देख रहे हो कि जो मेरी ब्लैक कलर की फाइल है ये इंसर्ट तो हो रही है लेकिन ये यहाँ पे डिफ्लेक्ट हो रही है। ये डिफ्लेक्ट क्यों हो रही है? क्योंकि इसके अंदर स्ट्रेट लाइन एसएस नहीं है। जब हमारा जो ए सी पी है वो कब खत्म होती है? जब हम स्ट्रेट लाइन एसएस बना देते हैं। इसके अंदर हमने ये वाला जो पोर्शन है ये थोड़ा सा और कट करना वाला है, यानी अब हमने उसको प्रॉपर डी रूफ ना करने के कारण भी हमारा Ledge क्रिएशन के चांसेस हो सकते हैं। कई बार हम जैसे डिस्टल कैनाल हो गई या मीजल कैनाल हो गई, वो थोड़ा बहुत फाइल डिफ्लेक्ट होकर कैनाल में तो चली जाएगी लेकिन स्ट्रेट लाइन ना एसएस नहीं होने के कारण उसके के कारण फाइल ब्रेकेज हो सकती है, Ledge हो सकता है। तो आपको डी रूफ करना है। साथ में ही एक ओरिफिस के ऊपर डेंटाइनल कंस्ट्रक्शन होती है उसको भी रिमूव करना है। वो कैसे करेंगे? जो आपकी एस एक्स फाइल है या वन फ्लेयर फाइल है उनसे करेंगे। जीजी ड्रिल्स को आज के डेट में कम यूज करा जाता है। सेकंड इसका जो सबसे बड़ा कारण है वो है यूजिंग स्टिफ फाइल। अब हमारी स्टिफ फाइल्स, हमारी जो एंडोडोंटिक फाइल्स है अब हमारी दो तरीके की हैं, एक स्टेनलेस स्टील एक नाइटाई। तो जो हमारी स्टेनलेस स्टील है वो थोड़ी स्टिफ फाइल्स है, नाइटाई थोड़ी फ्लेक्सिबल है। तो अब हम जो हैंड इंस्ट्रूमेंटेशन करते हैं वो ज़्यादातर हम नाइटाई फाइल से नहीं करते हैं, हम स्टेनलेस स्टील से करते हैं। स्टेनलेस स्टील से क्यों करते हैं? क्योंकि उसको बेंड किया जा सकता है। तो दोस्तों ये जो स्टेनलेस स्टील फाइल है तो ये कई बार होता क्या है कि जब आपकी दस और पंद्रह में तो फिर भी फ्लेक्सिबिलिटी, जब मानो बीस पच्चीस नंबर के ऊपर जाएंगे तो वो स्टिफ हो जाएंगी, तो वो नॉर्मल एनाटॉमिकल कर्वेचर को फॉलो नहीं करती हैं, जिसके कारण Ledge बन सकता है। जैसे अब मेरी कैनाल ये ऐसे थी और जो स्टिफ फाइल है वो ऐसे बेंड नहीं हुई और ये यहीं तक गई, आप क्या करोगे, ये यहीं तक प्रिपेयर कर दोगे। तो ये जो स्टिफ फाइल होने के कारण भी दिक्कत हो सकती है। और मैंने क्या देखा है कि जब मैं ओरिजिनल फाइल खरीदता हूँ, जैसे डेंट सप्लाई की मानो मैंने ओरिजिनल हैंड इंस्ट्रूमेंट्स खरीदता हूँ, तो उनके अंदर ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है as compare to a Chinese file. Chinese file को कैसे पहचानोगे? मनी की जो फाइल्स की बहुत ज़्यादा डुप्लीकेसी आपको मार्केट के अंदर मिल जाएंगी, उनसे पूछ लो, अगर आप वो डेढ़ सौ रुपये की वो एक पैक आपको दे जाएगा। तो ये ज़्यादातर चाइनीज़ फाइल्स होती हैं, आप एक ब्रांडेड डीलर से ही आ, अगर आप खरीदेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। और आपके आसपास ब्रांडेड डीलर नहीं है तो मेरे को इस नंबर के ऊपर भी व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं डेंटस्प्लाई का ओरिजिनल ब्रांडेड का जो रिप्रेजेंटेटिव है उसका नंबर दे दूंगा और आप उनसे भी बाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो स्टिफ फाइल का जो कारण होता है वो क्या होता है कि मान लीजिए ये मेरी फाइल है एंडोडोंटिक और ये पच्चीस एम एम की थी। अब पच्चीस एम एम के बाद क्या हुआ, इसमें एक एम एम टूट गया, यानी अब मेरी फाइल बन गई चौबीस एम एम की। अब एक एम एम इतनी छोटी सी चीज है, हो सकता है मेरी आईज उसको रिकॉग्नाइज नहीं करे। अब एक्चुअल में जो मेरे दस नंबर की फाइल थी, एक एम एम टूटने के बाद अब ये बन गई है पंद्रह नंबर की फाइल, और मैं एक अब जहां पे मेरे को दस नंबर की फाइल यूज करनी थी मैं वहां पंद्रह की कर रहा हूँ। या आपकी मान लेते हैं पंद्रह नंबर की एक एम एम टूट के हो गई है वो बीस नंबर की फाइल, या दो एम एम टूट गई है तो हो सकता है पच्चीस एम एम की हो गई है, पच्चीस नंबर की हो गई है। तो जब हम रॉन्ग फाइल यूज कर रहे हैं कैनाल के अंदर, इनिशियल टाइम के अंदर भी लेज फॉर्मेशन की हो जाएगा। जब फाइल टूटेगी मोटी हो जाएगी, मोटी हो जाएगी तो स्टिफ हो जाएगी। तो वो एक सही इंस्ट्रूमेंट नहीं है और वो सही इंस्ट्रूमेंट नहीं होने के कारण आपका लेज क्रिएट हो जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है, अपने इंस्ट्रूमेंट को टाइम टू टाइम चेक करते रहिए। जैसे ही आपको अगर कोई मोलर दांत लगता है कि भाई ये अठारह एम एम से अबव है, तो उसके लिए स्टार्टिंग की जो दस पंद्रह नंबर की फाइलें हैं एटलीस्ट उनको न्यू यूज करिए। जब आपको लग रहा है कि दस नंबर की फाइल थोड़ी रेजिस्टेंस के साथ जा रही है, उस केस में भी न्यू यूज करिए, एट नंबर की कीजिए। तो आपने अपने इंस्ट्रूमेंट को न्यू यूज करना है, फ्लेक्सिबल इंस्ट्रूमेंट्स होने चाहिए आपके पास। अब जो डेंटस्प्लाई की सी पायलट फाइल्स हैं वो बहुत अच्छी हैं लेकिन बहुत कॉस्टली हैं, तो इस वजह से मैं उनको तो रिकमेंड नहीं करता, लेकिन आप थोड़ा सा इन चीज़ों पे ध्यान देंगे तो एक अच्छी आर सी टी कर पाएंगे। थर्ड जो इंपॉर्टेंट काम हो सकता है, skipping small instrument. Skipping small instrument का क्या मतलब है कि अब मान लेते हैं आपने दस नंबर की फाइल ली और आपने सरकमफरेंशियल फाइलिंग कर रहे हैं, अप एंड डाउन मोशन कर रहे हैं, अभी वो उसका रेजिस्टेंस दस नंबर की फाइल का पूरा कंप्लीटली खत्म नहीं हुआ और आपने पंद्रह की डाल दी। हो सकता है पंद्रह के अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी है थोड़ी सी, वो चली जाए, लेकिन बीस की तो अगर इम्प्रॉपर फाइलिंग कर रखी है, पूरी आ, कम कर रखी है, अंडर फाइलिंग कर रखी है आपने, तो बीस नंबर की नहीं जाएगी और वो लेज बना देगी। तो इन जो छोटे इंस्ट्रूमेंट है इनके ऊपर टाइम डिवोट करिए, उसको लूज करिए कैनाल के अंदर। जो हमारा जो फर्स्ट जो स्मॉल इंस्ट्रूमेंट है उसका काम क्या है, अपने से जो सक्सेसर जो फाइल है उसके लिए रास्ता बनाना। यानी जब आप दस नंबर की फाइलिंग कर रहे हो वो तब तक करनी है जब तक पंद्रह नंबर की ईजीली वर्किंग लेंथ तक ना चली जाए। पंद्रह नंबर की तब तक करनी है जब तक आपकी बीस नंबर की इजीली ना चली जाए। तो हम कई बार क्या होता है कि पेशेंस लूज कर देते हैं जल्दी करने के चक्कर के अंदर, दस नंबर का काम खत्म नहीं हुआ पंद्रह उठा लेते, पंद्रह का खत्म नहीं हुआ बीस उठा लेता है। तो जो ये जल्दी मचा रखी होती है इसके कारण भी लेज बन जाते हैं। फोर्थ मेरा जो रीजन हो सकता है, जो सबसे बड़ा मैं देखता हूँ वो वह है wrong working length. Wrong working length का क्या मतलब है कि मान लेते हैं कि एक मोलर की जो वर्किंग लेंथ थी वो थी बाईस एम एम, बट समहाउ आपने मिस्टेक कर दी वर्किंग लेंथ लेते वक्त और बीस ले ली। आपने जब सेकंड टाइम वर्किंग लेंथ ले लेना था तब तक आप सपोज बीस चार की फाइल से प्रिपेयर कर चुके हो, तो जब तक बीस चार तक पहुंचोगे यानी अपने दस नंबर की हैंड फाइलिंग, पंद्रह नंबर की हैंड फाइलिंग, अगर बीस हैंड फाइलिंग करते हो तो फिर उसके बाद कोरोनल फ्लेयरिंग और मैक्रो ग्लाइड पाथ, ये सब बना चुके हो। तो हो सकता है कि अब आपने रॉन्ग वर्किंग लेंथ के कारण उसको वहीं तक प्रिपेयर कर दिया, वहां पे जो नीचे बची कैनाल थी उसको डेब्रिस से क्लॉग कर दिया, तो आपको हो सकता है दोबारा से वर्किंग लेंथ अचीव करने के अंदर मुश्किल हो। क्यों मुश्किल हो वो मैंने कारण बता दिया है। तो रॉन्ग वर्किंग लेंथ भी एक बड़ा रीजन है एक Ledge क्रिएट होने का। लास्ट में जो सबसे बड़ा कारण हो सकता है वो ये हो सकता है कि आप हर टूथ को एक जैसा ही समझते हैं। हर टूथ एक जैसा नहीं होता, इवन हर रूट एक जैसी नहीं होती। अगर हम मोलर की बात करें तो मीजियो बक्कल और मीजियो लिंगुअल रूट डिस्टल की जैसी नहीं है। मीजियो बक्कल रूट के अंदर तो आपको हमेशा कर्वेचर मिलेगा, लेकिन डिस्टल आपको स्ट्रेट मिल सकती है लोअर मोलर की। ऐसे ही अपर के अंदर मीजियो बक्कल रूट के अंदर कर्वेचर मिलेगा, हो सकता है पैलेटल स्ट्रेट हो। तो आपने ऐसा नहीं करना कि भी पैलेटल के अंदर या डिस्टल के अंदर आपकी पंद्रह नंबर की इजीली जा रही है तो इसका मतलब यह है कि पंद्रह नंबर की आपकी मीजोबक्कल में भी चली जाएगी, नहीं। तो हर रूट की को समझिए, उसको रेस्पेक्ट करिए, आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। आपने अगेन एक अच्छा आर सी टी तभी कर पाएंगे जब आप एक हर दांत को हर को रेस्पेक्ट करेंगे। अगर वो दांत लंबा है तो स्लो हो जाएंगे, कर्वेचर है तो छोटी फाइल ले लेंगे, वर्किंग लेंथ बार बार चेक करते रहेंगे, अपने इंस्ट्रूमेंट को बार बार इंस्पेक्ट करते रहेंगे। तो अगर ये सारा काम करेंगे, टाइम जरूर बढ़ाता है, लेकिन आप एक अच्छा रिजल्ट दे पाएंगे अपने पेशेंट को। एक अच्छी रूट कैनाल आप कर सकते हैं, आपकी वर्किंग लेंथ लूज नहीं होगी। लेकिन अगर समहाउ आपकी लूज हो गई है तो अब हम अपनी एक ब्लॉक लिया है मैंने, एंडो ब्लॉक, उसके अंदर पहले हम Ledge क्रिएट किया है, फिर उसको बाईपास किया है। तो जो ये बाईपास अगर हम जब हम करेंगे Ledge को, तो जो ये मैनेजमेंट है उसके अंदर आपने पेशेंस लूज नहीं करना है। एंड जो आप वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है कि भाई मैंने उस Ledge को दो मिनट के अंदर उस वीडियो में पास कर दिया, लेकिन एक्चुअल में उस वीडियो के अंदर मेरे को मोर देन थर्टी मिनट्स लगे हैं। लेकिन थर्टी मिनट्स की मैं वीडियो नहीं बना सकता था, तो इसलिए मैंने छोटा छोटा उसको कट करके आपको दिखा रहा हूँ। तो it takes skills and time, patience, सब कुछ चाहिए एक Ledge को रिमूव करने के लिए। और अब चलते हैं अपनी एंडो ब्लॉक की टुवर्ड्स।
ये मेरे पास एक एंडो ब्लॉक है और इसके अंदर अगर ये दस नंबर की फ़ाइल डालूंगा तो ये पास हो जाएगी और ये थोड़ा सा कर्वेचर भी इसमें देख रखा है, तो ये मेरे दस नंबर की फ़ाइल है and now I am inserting it. आप देख सकते हैं कि एपेक्स से इसको क्रॉस हो रहा है and path is very clear. अब मैंने सीधा तीस नंबर चार परसेंट की फ़ाइल ले ली है ताकि मैं Ledge क्रिएट कर सकूं। यानी मैंने एक मोटी फ़ाइल ली है, बड़ी नंबर की फ़ाइल ली है जो कि फ्लेक्सिबल नहीं है, तो मैं जब मैं इसे यूज़ करूँगा तो Ledge क्रिएट हो जाएगा। आप ये देख सकते हैं इसके अंदर ये Ledge क्रिएट हो गया है। थोड़ा सा थोड़ा सा इसको और बढ़ा लेते हैं, इसको इसको सीवियर Ledge बना देते हैं। Now we have created a severe ledge. अगर आप इस वीडियो में अप्रिशिएट कर सकें तो आपको ये दिख जाएगा, ये हल्का सा Ledge बना हुआ। अब मैंने दस नंबर की फाइल डाल के देखी है and it's now not going till apex. तो ये देखो मैं इंसर्ट कर रहा हूँ and again it's not going till apex.
तो अब मैं इसको जहाँ तक मेरा Ledge है उस तक मैं इसको मार्क कर लूँगा अपनी वर्किंग लेंथ की भी मेरी कहाँ तक फाइल जा रही है। अब मैंने स्टॉपर लगा लिया है और मैं इससे ऊपर का जो हिस्सा है उसको प्री फ्लेयर कर लूँगा सबसे पहले। तो आप देखिए, तो यानी मेरी जो लेंथ थी उससे एक M M short working length रखूँगा और उसके ऊपर का जो हिस्सा है वो सारा प्री फ्लेयर कर लूँगा, ताकि मेरी जो फाइल है उसको बेंड होके एक पुराने वाले रूट के ऊपर रास्ते पे जाने का रास्ता मिल सके। तो मैंने ये प्री बेंड करी है और मैं डाल रहा हूँ। And it's not very easy. इसमें तो मेरे को पता है कि ये Ledge इस तरफ बना हुआ है, इस डायरेक्शन में बना हुआ है, तो मैं उसी तरफ करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली मैं माउथ के अंदर ये ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता। हमें बस यही पता है कि हमारा Ledge एक्सटर्नल वॉल के ऊपर होगा और हमें इंटरनल वॉल की तरफ रास्ता बनाना है, लेकिन ये सब आसान बात नहीं है। मैं बार बार कोशिश करूंगा, मुझे इस वीडियो के अंदर तो सारा टाइम नहीं देख पाओगे आप, लेकिन इस पहली फाइल को बाईपास करने के लिए मेरे को पंद्रह मिनट आराम से लगे होंगे इसके अंदर। नॉर्मली पंद्रह मिनट माउथ में इसलिए नहीं लगते क्योंकि Ledge इतना सीवियर नहीं होता, छोटी नंबर की फाइल से ही बनाया गया हुआ होता है, लेकिन इसमें मेरे को फिफ्टीन मिनट्स ईजी लगे थे और ये तब लगे थे जब मेरे को सब कुछ दिख रहा है। ना दिखता तो भगवान जाने कितना टाइम लगता। कई बार हम पेशेंस लूज़ कर देते हैं और ये सोच लेते हैं कि यार नहीं जा रहा तो ना सही, लेकिन पेशेंस is the key. अब ये देखिए मेरा फर्स्ट फाइल मेरी पास गई। अब आपने क्या करना है, इसको बाहर नहीं निकालना फाइल को। अगर आपने बाहर निकाल दिया तो फिर से पंद्रह मिनट लगेंगे। आपने उसको डले डले अप एंड डाउन एक एक डेढ़ डेढ़ एम एम करते रहिए ताकि वो जो दस नंबर की फाइल है बिफोर रिमूविंग वो सुपर लूज हो चुकी हो। अगर वो हो गई होगी तो आप अब पंद्रह नंबर की डालेंगे सेम वे में। ज़रूरी नहीं है एक बार में जाएगा वो पूरा वर्किंग लेंथ तक, you it will also require time. और एक बार जब क्रॉस हो जाएगा तो आपने उस फाइल को रिमूव नहीं करना है, उसको one M M up one M M down one M up one M M down करके करते रहना है। तो ज़्यादातर जो जितना टाइम आपको दस नंबर की फाइल में लगा उतना पंद्रह में नहीं लगेगा। कई बार दस नंबर की नहीं जा पाती, एट की जा पाती है, सिक्स की जा पाती है। अगर सिक्स की गई है तो टाइम बहुत ही ज़्यादा लगेगा Ledge को रिमूव करने में। एट का लगा थोड़ा कम, दस नंबर की कम, पंद्रह नंबर की कम। तो वो अब आपका केस टू केस निर्भर करेगा कि आपका कैसा वो है। अगर मान लेते कि फाइल टूट गई है, फाइल आपकी को बाईपास करना है, उसका भी बिल्कुल सेम टू सेम ही तरीका है। आपको एक रास्ता ढूंढना है फाइल के बराबर से जो कि जाएगा। नेक्स्ट कभी वीडियो के अंदर फाइल बाईपास करना भी आपको सिखाऊंगा। अब ये मेरी बीस पंद्रह नंबर के बाद अब मैं बीस नंबर की फाइल से कर रहा हूँ एंड अब मैं रोटरी डाल के देख रहा हूँ। ये मेरे बीस नंबर चार परसेंट की रोटरी डाल रहा हूँ एंड ये इसको प्री कर्व करी, मैंने रोटेट नहीं करी, पहले मैं इसको बाईपास करने की कोशिश करूँगा फिर मैं उसको इंसर्ट करूँगा।
फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बस इतना ही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और अगर आप किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट के अंदर मुझको बता सकते हैं या मुझको व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन के ऊपर मेरा नंबर दिख रहा होगा आपको।